साथियों नमस्कार, हमारे चैनल Ramann Vidhyarthiii में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज की video hindi padhne ka abhyas kren। hindi padhne ka abhyas kren कि आज की video में हम एक छोटी सी कहानी लेकर आए हैं। इस कहानी का शीर्षक है निरंतर प्रयास और कृपा की वारिस। तो आइए इस कहानी के माध्यम से हम लोग hindi padhne ka abhyas kren। तो video पूरी देखनी है, तो आइए इस बहुत ही अच्छी कहानी का आनंद लें और साथ में hindi padhne ka abhyas भी करें। पढ़ेंगे। एक बार एक गांव के किसानों से किसी बात पर इंद्रदेव नाराज हो गए। उन्होंने कहा, अगले 12 वर्षों तक तुम्हारे गांव में बारिश नहीं होगी। गांव के किसान बहुत परेशान हुए और इंद्रदेव से बरसात करने के लिए प्रार्थना की। इंद्रदेव ने कहा कि एक ही उपाय है, यदि सब लोग भगवान शिव के पास जाएं और उनसे डमरू बजाने के लिए कहें। यदि भगवान शिव डमरू बजाएंगे तो उसी समय बारिश हो जाएगी। उधर इंद्रदेव ने पहले ही भगवान शिव से डमरू ना बजाने के लिए कह दिया। गांव के लोग भगवान शिव के पास गए तो भगवान शिव ने भी कह दिया कि अगले 12 वर्षों तक डमरू नहीं बजाएंगे। गांव के किसानों ने सोचा कि अब कुछ नहीं हो सकता।
वे सब खेती किसानी का काम छोड़कर घर पर बैठ गए। लेकिन एक किसान अपना हल लेकर रोजाना खेत में जाता था। वह रोजाना खेतों में सारे काम करता था। गाँव के बाकी लोग उसका मजाक उड़ाते कि जब 12 वर्षों तक वर्षा ही नहीं होगी तो तुम खेतों में काम क्यों करते हो। वह किसान बोला कि मैं हर दिन खेतों पर खेती करने का अभ्यास करता हूँ ताकि मैं 12 वर्षों में खेती करना न भूल जाऊँ। माँ पार्वती ने जब यह चर्चा सुनी, उन्होंने भगवान शिव जी से कहा कि वह एक किसान इन 12 वर्षों में खेती करना ना भूले, इसलिए रोजाना अभ्यास कर रहा है। कहीं आप भी इन 12 वर्षों में डमरू बजाना ना भूल जाएं। जैसे ही माँ पार्वती ने यह कहा, भगवान शिव ने यह जानने के लिए डमरू उठाया कि यह बज रहा है या नहीं। डमरू बज गया और उसी समय उस गांव में वर्षा होने लगी।
उस एक किसान के खेत पहले से तैयार थे। उसने बीज बोया और उसके खेत में फसल लहलहा उठी। जीवन में निरंतर प्रयास करते रहना चाहिए। क्या पता कब प्रभु कृपा की बारिश हो जाए। जीवन में निरंतर प्रयास करते रहना चाहिए, क्या पता कब प्रभु कृपा की बारिश हो जाए। तो दोस्तों, ये थी आज की video जिसमें हम लोगों ने hindi padhne ka abhyas किया। hindi padhne ka abhyas kren कि आज की video में हम एक छोटी सी कहानी लेकर आए थे और बहुत ही अच्छी कहानी है। आप उम्मीद करते हैं आपने कहानी पूरी सुनी होगी और आपने कहानी का आनंद भी लिया होगा और कहानी से कुछ सीख भी ली होगी। हम भी आपसे यही कहते हैं कि आप लोग लगातार अभ्यास करते रहें। अभ्यास करते रहेंगे तो अवश्य ही आप लोग hindi लिखना पढ़ना सीख जाएंगे, ऐसा हम आपको आश्वासन देते हैं और आपको शुभकामनाएं देते हैं कि आप बहुत ही जल्दी hindi लिखना पढ़ना सीख जाएं। तो ये थी आज की video. तो उम्मीद करते हैं video आपको पसंद आई होगी। लाइक कर देना हमारे इस video को और हमारे चैनल Ramann Vidhyarthiii को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। हमने अपने चैनल पर आप लोगों को बहुत सरल और बहुत ही व्यवहारिक तरीके से hindi लिखना पढ़ना सिखाया है और हमारे जिन साथियों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है उनको बहुत बहुत धन्यवाद। और जो साथी अभी-अभी हमारे कहने पर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं उनको भी बहुत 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 धन्यवाद। मिलेंगे हमारी अगली video में, तब तक के लिए जय हिंद, जय hindi।